आज के इस वीडियो में आपको यह वताने जारा हों कि कैसे आप अपने IQZ9 Lite Android में आप अपने मुवैल फोन के slow internet की problem का solve कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको detail में जानकरी देने वालों तो चलिए वीडियो का में start कर लेते हैं देगी दोस्तों कभी भी अगर आपके mobile phone का internet अगर slow चलता है तो सबसे पहले mobile phone को एक बार restart करना है ठीक है अगला काम यह करना है कि आपके mobile phone के network setting reset करने है इसके लिए phone का setting page open करना है इसमें आपको सबसे ओपर यह search icon पे tap करना है यहाँ पे सबसे ओपर search बार में restart आपको लिखना है नीचे आपको यह option मिल जाता है reset wifi mobile and bluetooth इसे tap करना है इसके अंदर आपको reset wifi mobile and bluetooth पे दुवारा tap करना है तो आपका यह page आता है इस page में तीन setting देख रहे हैं आप wifi, mobile data, bluetooth यह तीनो setting आपकी mobile phone की network setting के साथ reset हो जाती है आपको इसे नीचे की साथ reset setting का यह option tap करना है आप देखे इस वाले page पे mobile phone का screen lock enter करना है इसके बाद आपको इसे right click करना है आपको next page में सबसे नीचे reset setting पे tap करना है आपको थोड़ी दिर में नीचे लिखा हो आ जाता है यहाँ पर network setting have been reset इस तरह किसा आपको mobile phone की network setting को एक बर reset कर देना है ठीक है अगला का में यह करना है कि आपके mobile phone में file का app है इस file का आपको open करना है इसमा आपको नीचे apps का यह option tap करना है यहाँ पर सबसे उपर यह system आप लिखाना है इसे tap करना है इस page में आप नीचे आएंगे तो आपको यह option मिलता Android system इसे tap करना है जब मेरे बताए हुए पिछले process कोई भी काम नहीं करते है तब आपको phone को reset करना है otherwise नहीं करना है phone को reset करने के लिए phone का setting पर जोपन करिए सबसे उपर आपको इस search icon पर tap करना है यहाँ पर सबसे उपर search बार्वर reset आपको लिखना है आपके mobile phone का जो data उसका backup ले लीचे अपने phone में और दूसरी बात इध्यान रखने है आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रखना है तो इस दो काम पहले करना है उसके बाद phone को reset करना ठीक है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी problem solve हो जाएगी